नमस्कार बच्चों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम निर्देशांक ज्यामिति के बारे में सीखेंगे। बच्चों देखिए, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, हमने दो लंब इस प्रकार से खींचे हैं कि ये एक दूसरे के साथ नब्बे डिग्री का कोण बनाते हैं। इसके बाद ये जो लेटी हुई रेखा है इसे हम मान लेते हैं x अक्ष, x अक्ष, और यह जो खड़ी रेखा है इसे हम मान लेते हैं y अक्ष। आप देखेंगे जहां पर यह y अक्ष और यह x अक्ष आपस में मिल रहे हैं उसे हम ज़ीरो लिखते हैं और इस बिंदु को कहा जाता है मूल बिंदु। जो जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा बच्चों वो आपने याद रखना है। जहां पर x y अक्ष और x अक्ष आपस में मिलते हैं इस बिंदु पर, इस बिंदु को कहा जाता है मूल बिंदु। ठीक है बच्चों, x अक्ष पर आप देखिए शून्य के आगे हमने प्लस वाली संख्याएं लिखी हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इसे और भी आगे बढ़ाया जा सकता है। और इसी प्रकार से शून्य की बाईं ओर हमने माइनस वाली संख्याएं लिखी हैं, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, माइनस सात, इसे भी और आगे तक बढ़ाया जा सकता है। इसी प्रकार से y अक्ष पर ऊपर की ओर प्लस वाली संख्याएं और इसी y अक्ष पर शून्य से नीचे की ओर माइनस वाली संख्याएं माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, इस प्रकार से बराबर दूरी पर हमने यह निशान लगाए हैं। ग्राफ पेपर पर हमें ऑलरेडी बराबर बराबर खाने बनाए होते हैं, इसीलिए ये बराबर दूरी पर बने हैं, इस बात का हमने ध्यान रखना है। तो बच्चों अभी हमने क्या सीखा, यह है x अक्ष, यह है y अक्ष। X अक्ष पर ज़ीरो से आगे प्लस वाली संख्याएं, पीछे माइनस वाली संख्याएं, y अक्ष पर ज़ीरो से ऊपर प्लस वाली संख्याएं और नीचे माइनस वाली संख्याएं। जहां पर x अक्ष और y अक्ष आपस में मिलते हैं इन्हें हम कहते हैं, इस बिंदु को हम कहते हैं मूल बिंदु। इस बिंदु को हम कहते हैं मूल बिंदु। अब आप ध्यान से देखिएगा, मैं आपको दो स्केच पेनों की मदद से एक एक्टिविटी करके दिखाता हूं। ये देखिए दो स्केच पेन है, है ना। इसी प्रकार से हमारी ये x अक्ष और y अक्ष, सॉरी y अक्ष और x अक्ष हैं। इन्होंने देखिए, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस इस पूरे को हम कहते हैं कार्तीय तल, कार्तीय तल, या इसे हम एक्स वाई तल भी कह सकते हैं, या इसे हम एक्स वाई तल भी कह सकते हैं, इसे ही हम निर्देशांक तल भी कह सकते हैं।
किसको? ये पूरे तल को, पूरे सरफेस को, जिस पर y अक्ष और x अक्ष हमने बनाए हैं, इस पूरे सरफेस को, इस पूरे तल को हम कार्तीय तल, निर्देशांक तल या एक्स वाई तल कह सकते हैं। अब इस तल पर, इस तल को y अक्ष और x अक्ष ने मिलकर चार खानों में बांटा है। देखो, पहला खाना, दूसरा खाना, तीसरा खाना, चौथा खाना। ठीक है बच्चों, दिख रहा है ना आपको? ये चार खाने बन गए, एक, दो, तीन और चार। ये जिसको मैं खाना कह रहा हूं, असल में इन्हें कहा जाता है निर्देशांक। क्या कहा जाता है? निर्देश, सॉरी, चतुर्थांश कहा जाता है। ये है चतुर्थांश, चतुर्थांश चौथा अंश, चतुर्थांश एक, इसको रोमन में लिखा जाएगा हमेशा। यह है चतुर्थांश दो, इसी प्रकार से यह कहां तक, ये सारा, इसे कहा जाएगा चतुर्थांश तीन, और ये जो है यह खाना, इसे कहा जाएगा चतुर्थांश चार। ये चतुर्थांश पहला, यह चतुर्थांश दूसरा, चतुर्थांश तीसरा और चतुर्थांश चौथा। चतुर्थ अंश क्यों? क्योंकि ये पूरा तीन सौ साठ डिग्री है, इसका चौथा हिस्सा ये नब्बे डिग्री इधर, नब्बे डिग्री इधर, नब्बे डिग्री इधर, नब्बे डिग्री इधर, यानी इस तीन सौ साठ डिग्री के कोण को हमने चार बराबर हिस्सों में नब्बे नब्बे में बांटा, जिससे कि यह पूरा सरफेस चार बराबर भागों में, यानी कि चार चतुर्थ अंशों में, चार अंशों में यानी चतुर्थ अंशों में बट गया, जिसे हमने कहा चतुर्थांश एक, चतुर्थांश दो, चतुर्थांश तीन और चतुर्थांश चार। तो बच्चों याद रखिएगा, इस लाइन को क्या कहा गया? एक्स अक्ष। इस अंश, इस लाइन को क्या कहा गया? वाई अक्ष कहा गया। इन्हें निर्देशांक अक्ष भी कहा जाता है। मान लीजिए बच्चों, मैं इस बिंदु की बात करूं, हमें देखना है कि इस बिंदु, यह बिंदु कहाँ है। मैं इसको थोड़ा जूम करके आपको दिखाऊंगा। यह बिंदु कहाँ है, यानी इसके हमने निर्देशांक लिखने हैं। ब्रैकेट में आएंगे हमेशा निर्देशांक, ये याद रखिएगा। सबसे पहले आते हैं बीच में कोमा, कोमा से पहले हम लिखते हैं x के निर्देशांक और बाद में लिखते हैं y अक्ष पर। यानी देखिए यह बिंदु x अक्ष पर कहाँ है। देखिए यह है x अक्ष, x अक्ष पर इस बिंदु की सीध वह बनेगी यहाँ, है ना, x अक्ष ये है ना, तो यह बिंदु x अक्ष पर किस बिंदु के साथ मिल रहा है, माइनस चार के साथ। इसका मतलब ये है माइनस चार। इसी प्रकार से यही बिंदु y अक्ष पर इसकी सीध देखनी है। देखिए ये है y अक्ष, ये है y अक्ष, इसके साथ इसकी सीध देखनी है, तो मैं इसको इस प्रकार से आगे बढ़ाऊंगा बिल्कुल सीधा, और देखेंगे ये y अक्ष पर किस बिंदु के साथ मिल रहा है, तीन के साथ। ये माइनस तीन नहीं है बेटा, माइनस तीन तो यहाँ है, ये है तीन, तो y अक्ष पर तीन। यानी ये जो बिंदु हमने लिया, मान लो इसका नाम है A, तो बिंदु A x अक्ष पर बिंदु A की सीध है माइनस चार, y अक्ष पर बिंदु A की सीध है तीन। इसका मतलब A के निर्देशांक होंगे माइनस चार कोमा तीन। A के निर्देशांक होंगे माइनस चार, माइनस चार कहाँ से आया, x अक्ष से, और तीन कहाँ से आया, y अक्ष से। हमेशा याद रखेगा, सब पहले x अक्ष बाद में y अक्ष लिखा जाता है। इसी प्रकार से मान लीजिए मैं आपको एक निर्देशांक देता हूं माइनस दो कोमा एक, आप इसको ग्राफ पे बनाइए, माइनस दो कोमा एक। देखिए माइनस दो कहाँ है, सबसे पहले देखिए माइनस दो कोमा एक का मतलब x अक्ष पर माइनस दो, y अक्ष पर एक। पहले वाला x अक्ष होता है, दूसरे वाला y अक्ष होता है। माइनस दो x अक्ष पर, देखिए ये है x अक्ष है ना, x अक्ष, इस पर माइनस दो, ये है माइनस एक, ये है माइनस दो, ये है माइनस दो, और y अक्ष पर एक, तो y अक्ष पर एक कहाँ आएगा, ये ऊपर। तो देखिए माइनस दो यहाँ है, एक यहाँ है, ये कहाँ मिलेंगे आके, यहाँ। ये देखिए माइनस दो एक, ये कहाँ मिलेंगे आके, यहाँ, यानी कि इस बिंदु पे। ये है माइनस दो की सीध, ये है एक की सीध, हम जिस बिंदु की बात कर रहे थे वो यहाँ है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से हमने एक यदि बिंदु ग्राफ पे दिया हो तो उसके निर्देशांक भी लिख सकते हैं, और यदि निर्देशांक दिया हो तो उसे ग्राफ पर ढूंढ भी सकते हैं। मान लो इस बिंदु का नाम B है, तो ये हमने ढूंढ दिया है इस प्रकार से। ठीक है बच्चों, अब मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, जो x अक्ष पर इसका x निर्देशांक है इसे कहा जाता है भुज। क्या कहा जाता है, भुज। और जो y निर्देशांक होता है इसे कहा जाता है कोटि, छोटी कोटि। याद रखना, यदि मैं आपको एक बिंदु दे दूं चार कोमा सात। तो देखिए आपको पता है पहला होता है x अक्ष का निर्देशांक, दूसरा होता है y अक्ष का निर्देशांक। तो x अक्ष का निर्देशांक है चार, यानी भुज कितना है चार, कोटि कितना है सात। तो अभी हमने इस वीडियो में बच्चों क्या क्या सीखा? हमने सीखा इसे x अक्ष कहते हैं, इसे y अक्ष। X और y अक्ष जहाँ पर मिलते हैं उसे कहते हैं मूल बिंदु। Y अक्ष और x अक्ष जब एक दूसरे को काटते हैं नब्बे डिग्री पर तो उससे यह चार बराबर भागों में बढ़ जाता है, जिन्हें हम कहते हैं चतुर्थांश। यह है पहला चतुर्थांश, यह दूसरा, यह तीसरा और यह चौथा, यानी यह खाना, इसे कहा गया चतुर्थांश। इसके बाद हमने पढ़ा किसी बिंदु के निर्देशांक यदि दिए हों तो उसे ग्राफ पर कैसे ढूंढा जाता है। और उसके बाद हमने पढ़ा कि ये कोई बिंदु, मान लो कोई बिंदु ग्राफ पर था, उसके निर्देशांक कैसे लिखने हैं, और फिर कोई अगर बिंदु हमें निर्देशांक दिए हो तो उसे ग्राफ पर कैसे निरूपित करना है, ये भी हमने सीखा। अगली बात, जो आखिरी बात हमने सीखी वह यह सीखी कि जब भी किसी बिंदु के निर्देशांक दिए होंगे तो उनमें पहले वाला x अक्ष का होगा, दूसरे वाला कोमे के बाद वाला y अक्ष का, और जो x अक्ष वाला निर्देशांक है उसे कहा जाता है भुज, और जो y अक्ष वाला निर्देशांक है उसे कहा जाता है कोटि। तो आशा करता हूँ जितनी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो में समझाई हैं ये सारी की सारी आपको अच्छे से समझ आई होंगी। आप अपनी एक ग्राफ नोटबुक लेकर ग्राफ पेपर पर जितनी चीज़ें मैंने इस वीडियो में आपको दिखाई हैं वे सारी ज़रूर अंकित करके उसका प्रयास कीजिएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आया होगा। याद रखिएगा, ग्राफ पेपर पर मैंने स्केच पेन सिर्फ वीडियो में आपको दिखे इसलिए सिर्फ चलाया है, आपने ग्राफ पेपर पर जो भी करना है वह सिर्फ और सिर्फ पेंसिल के साथ ही करना है। तो मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।